नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पीटीआई शिक्षकों से संबंधित खबर। दैनिक ट्रिब्यून अखबार के अनुसार बर्खास्त पीटीआई को चौबीस हजार स्वीकार नहीं। क्या है पूरी अपडेट? पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखना और अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो पूरी खबर इस प्रकार है। हरियाणा शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति के बैनर तले नौकरी बहाली की मांग को लेकर संघर्ष कर रहे बर्खास्त पीटीआई सरकार के नए फैसले से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। सरकार की ओर से बर्खास्त पीटीआई को समायोजित करते हुए चौबीस हजार रुपये फिक्स देने की बात सरकार की ओर से की गई है। ये सरकार का नया फैसला था, मगर इस नए फैसले से पीटीआई का कहना है कि यह वेतनमान सम्मानजनक नहीं है। जारी धरने को संबोधित करते हुए समिति के जिला प्रधान संदीप बलड़ी ने कहा कि चौबीस हजार रुपये वेतन उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई परिवारों के लिए एक मजाक है। तो साथियों, यदि आपको चैनल द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही है तो चैनल को यहीं सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को इतना शेयर करना कि इस सरकार को इस मजाक करने की सोच बिल्कुल ख़त्म हो जाए और इनको समायोजित करे, इन पीटीआईयों को समायोजित करे और वो अच्छे तरीके से करे जिससे इनके परिवार का चूल्हा जलता रहे। तो साथियों, नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा कर्मचारियों के बैंक से लोन लेकर गुजारा कर रहे हैं, ये कहना है प्रधान संदीप बलड़ी का। तो परिवारों का पालन पोषण मुश्किल से हो रहा है। उन्होंने चेतावनी दी कि जब तक सरकार सम्मानजनक वेतन नहीं देती, धरना इसी प्रकार ज्यों का त्यों चलता रहेगा, बल्कि और आक्रोश में चलेगा और पीटीआई शिक्षकों का आक्रोश इस फैसले से और बढ़ गया है। तो साथियों, सोमवार को कार्मिक अनशन पर बैठने वालों में संदीप, राजेश कुमार, अनिरुद्ध सिसोदिया, वीणा देवी व सुरेश कुमार शामिल रहे। मंच का संचालन शिव कुमार गोंदर ने किया। इस अवसर पर कृष्ण निर्माण, एसपी त्यागी, रोहतास सिंह, सेवा सिंह, नरेश कुमार, तेजवीर मान, स्नेहलता नीलम आदि शामिल रहे। तो साथियों, ये थी आज करनाल जिले से पीटीआई शिक्षकों से संबंधित अपडेट। इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट शिक्षा जगत से जुड़ी हुई जानने के लिए चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही कमेंट में ये बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही।
धन्यवाद साथियों, नमस्कार साथियों।